आज का हम लोग का पहला प्रश्न है, शांत जल में एक आदमी की चाल अट्ठाईस बटा तीन किलोमीटर प्रति घंटा है। वह धारा के विपरीत दिशा में धारा की समान दिशा में लिए गए समय से तीन गुना समय लेता है, तो धारा का वेग क्या होगा? बोल रहा है कि धारा की विपरीत दिशा में समय कितना लगता है, धारा की दिशा में लिए गए समय का तीन गुना। तो यहाँ लिखेंगे हम लोग धारा की दिशा में और ये धारा के विपरीत, क्या दे रहा हम लोग का समय। अब यदि धारा की दिशा में समय एक है तो धारा की दिशा में समय कितना लगेगा हम लोग को, तीन। अब इस एक और तीन को हम लोग चाल में बदलेंगे, क्यों? क्योंकि यहाँ बोल रहा है शांत जल में आदमी की चाल, शांत जल में यहाँ चाल दे रहा है आदमी का, तो चाल में बदलेंगे। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, इस तीन को यहाँ लाएंगे और इस वन को यहाँ लाएंगे, तो यहाँ हो जाएगा हम लोग का थ्री और ये हो जाएगा वन। अब देखेंगे कि क्या दे रहा है। बोल रहा है यहाँ शांत जल में आदमी की चाल। अब एक फार्मूला हम लोग जान लेते हैं कि यदि धारा की दिशा में आदमी की चाल ए हो, धारा के विपरीत दिशा में आदमी का चाल बी हो, तो शांत जल में इसका चाल हो जाएगा A plus B by two. यानी ये धारा के साथ चाल है, ये धारा के विपरीत चाल है, और शांत जल में चाल हम लोग को चाहिए, तो दोनों को जोड़ करके दो से हम लोग भाग दे देंगे। तो यहाँ हम लोग का यही है, धारा की दिशा में और धारा के विपरीत चाल, दोनों को जोड़ेंगे, तीन और एक चार, बटा यहाँ क्या करना था दो, दो करेंगे आ जाएगा हम लोग का यहाँ दो दूना चार। लेकिन ये बोल रहा है कि आदमी का चाल तो अट्ठाईस बटा तीन किलोमीटर प्रति घंटा है, तो कह सकते हैं कि दो का मान अट्ठाईस बटा तीन किलोमीटर प्रति घंटा है। तो काट देंगे दो से एक बार में, ये चौदह बार में, तो हम लोग का कितना आ जाएगा, एक का मान चौदह बटा तीन। पूछ क्या रहा है, धारा का वेग क्या होगा। अब धारा का वेग के लिए धारा की दिशा में चाल, धारा के विपरीत चाल को माइनस करेंगे और बटा दो करेंगे।
यानी कि धारा की चाल के लिए माइनस करके दो से भाग देंगे और शांत जल में नाव की चाल या आदमी की चाल के लिए प्लस करके दो से भाग देंगे। तो यहाँ तो अभी हम लोग को धारा का वेग ज्ञात करना है, तो धारा का वेग के लिए क्या करेंगे, इन दोनों का अंतर, अंतर दो बटा में दो, दो देंगे, दो से दो गया एक, यानी एक का मान क्या होगा, यहाँ हम लोग पहले ही देख चुके हैं कि एक का मान क्या आया था हम लोग का चौदह बटा तीन, तो हम लोग का आंसर क्या हो जाएगा चौदह बटा तीन, यानी धारा का वेग कितना हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी चौदह बटा तीन किलोमीटर प्रति घंटा। पूरे प्रश्न में ये हम लोग का रिपीट होगा, धारा की दिशा में यदि चाल ए है, धारा के विपरीत यदि चाल बी है, तो शांत जल में नाव का चाल A plus B by two होगा। धारा की दिशा में चाल यदि ए है, धारा के विपरीत बी है, तो धारा का चाल हम लोग का A minus B by two होगा। हम लोग का अगला प्रश्न है, एक नाविक धारा के विपरीत 24 किलोमीटर और धारा की दिशा में 36 किलोमीटर दूरी तय करता है। धारा की दिशा में 24, धारा के विपरीत 36, हर बार 6 घंटे का समय लेता है, तो धारा की चाल ज्ञात कीजिए। यहाँ चाल ज्ञात करना है तो लिखेंगे धारा की दिशा में चाल, धारा के विपरीत चाल, क्या निकालना है चाल, लेकिन चाल तो दिया नहीं है, ये दे रहा है 24 किलोमीटर विपरीत दिशा में दूरी और 36 किलोमीटर धारा की दिशा में दूरी, दोनों का समय 6 दे रहा है। हम लोग जानते हैं कि चाल बराबर होता है दूरी बटा समय, तो दिशा में, धारा की दिशा में कितना दूरी 36, लिख देंगे 36, धारा के विपरीत कितना दूरी 24, 24, ये हम लोग का अभी दूरी है, इसको चाल में बदलना है। हर हालत में 6 घंटे का समय लगता है, तो बटा क्या करेंगे समय 6 6, यानी कि ये हम लोग का हो गया दूरी बटा समय, ये भी दूरी बटा समय, चाल में आ गया, काट देंगे इसको हम लोग, तो छः छक छत्तीस, छः चार के चौबीस, यानी कि छः और चार जो हो गया हम लोग का, छः हो गया धारा की दिशा में चाल और चार हो गया धारा के विपरीत दिशा में चाल। धारा की चाल ज्ञात कीजिए, तो धारा की चाल का क्या था हम लोग formula, A minus B by two, जहां ए क्या है धारा की दिशा में चाल और बी धारा के विपरीत चाल। तो क्या करेंगे हम लोग यहाँ सिक्स और फोर का अंतर निकालेंगे, छः और चार का अंतर, दोनों का अंतर दो बटा दो, काट देंगे एक, यानी हम लोग का कितना आ गया धारा का चाल एक किलोमीटर प्रति घंटा। हम लोग का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी एक किलोमीटर प्रति घंटा। हम लोग का अगला प्रश्न है, एक नाव को धारा की दिशा में 16 किलोमीटर की दूरी तय करने में दो घंटा का समय लगता है। धारा की दिशा में 16 किलोमीटर दूरी तय करने में दो घंटे का समय और धारा की दिशा में, धारा की विपरीत दिशा में वही दूरी तय करने में चार घंटे का समय लगता है। तो धारा की चाल क्या है? यहाँ क्या दे रहा है, दोनों में दूरी सेम है, दूरी 16 किलोमीटर ही है, लेकिन धारा के साथ चलता है तो दो घंटा का समय लगता है और धारा के विपरीत चलता है तो चार घंटे का समय लगता है। तो धारा की चाल ज्ञात कीजिए। यहाँ चाल ज्ञात करना है, दो चाल देगा, धारा की दिशा में और धारा के विपरीत, लेकिन डायरेक्ट ये चाल दे नहीं रहा, हम लोग को चाल निकालना है। और चाल बराबर होता है क्या है, दूरी बटा समय। यहाँ हम लोग चाल निकालेंगे, दोनों का दूरी कितना है सोलह, ये भी सोलह किलोमीटर चला और ये भी सोलह किलोमीटर चला, लेकिन धारा की दिशा में समय कितना लगता है दो, यहाँ दो से भाग देंगे। धारा के विपरीत समय कितना लगता है चार, तो यहाँ चार से भाग देंगे, ये भाग देंगे हम लोग, दो आठ सोलह हो जाएगा, ये चार चौक सोलह हो जाएगा, यानी कि धारा की दिशा में चाल कितना आठ किलोमीटर प्रति घंटा और धारा के विपरीत चाल कितना चार किलोमीटर प्रति घंटा। बोल रहा है धारा की चाल ज्ञात कीजिए, और धारा का चाल का फॉर्मूला क्या होता है हम लोग का, A minus B by two, जहां ए क्या है धारा के साथ चाल, बी धारा के विपरीत चाल, यानी कि इन दोनों का अंतर निकालेंगे हम लोग, तो आठ और चार का अंतर हो गया चार बटा दो होता है, दो करेंगे दो दूना चार, यानी दो किलोमीटर प्रति घंटा। धारा का चाल कितना हो गया दो किलोमीटर प्रति घंटा। ऑप्शन नंबर बी हम लोग का आंसर होगा। हम लोग का अगला प्रश्न है, धारा की दिशा में एक आदमी की चाल पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा है।
और धारा की चाल 2.5 किलोमीटर प्रति घंटा है, तो धारा के विपरीत उसकी चाल क्या होगी? धारा के विपरीत चाल क्या होगी? तो धारा के साथ क्या बोल रहा है, एक धारा की दिशा में, धारा की दिशा का मतलब धारा के साथ, धारा के साथ आदमी का चाल कितना, 15 किलोमीटर प्रति घंटा। अब धारा का साथ का मतलब क्या होता है? धारा का साथ का मतलब होता है आदमी का अपना चाल, आदमी का अपना चाल प्लस धारा का चाल यानी पानी का चाल बराबर दे कितना रहा है, पंद्रह, पंद्रह। लेकिन साथ में ये भी बोल रहा है कि धारा का चाल है कितना, 2.5, यानी हम लोग कह सकते हैं कि इस, इसका चाल 2.5 है, यानी इसको यदि हटा दें और इस साइड में ले जाएं, इसको घटा देंगे हम लोग, 2.5 को घटा दें तो आ जाएगा हम लोग का 12.5 किलोमीटर प्रति घंटा। अब आदमी का चाल हो गया 12.5 किलोमीटर प्रति घंटा, पानी का चाल हो गया 2.5 किलोमीटर प्रति घंटा। बोला धारा के विपरीत, जिस प्रकार से धारा के साथ हम लोग चलते हैं तो धारा का क्या होता है, धारा जुड़ जाता है आदमी के साथ, तो धारा के विपरीत चलेंगे तो आदमी के चाल में ये धारा क्या करेगा, रुकावट डालेगा, यानी कि इसको घटा देंगे तो हम लोग का धारा के विपरीत चाल आ जाएगा। तो इन दोनों का अंतर ये हो गया हम लोग का आदमी का चाल, ये हो गया धारा का चाल, घटा देंगे तो आ जाएगा 10, यानी 10 किलोमीटर प्रति घंटा धारा के विपरीत आदमी का चाल हो जाएगा। क्योंकि धारा के विपरीत चाल का मतलब आदमी का चाल माइनस धारा का चाल, और आदमी का चाल आया 12.5, पानी का चाल दे रहा है 2.5, घटा देंगे तो 10 आ जाएगा और यही 10 किलोमीटर प्रति घंटा हम लोग का आंसर होगा। हम लोग का आंसर है ऑप्शन नंबर ए, 10 किलोमीटर प्रति घंटा।